अस्सलाम वालेकुम, welcome to kitchen with Mahnoor. और आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ सबकी फेवरेट और बहुत ही मज़ेदार chicken shawarma की रेसिपी। चिकन को मैरिनेट करने के लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं three tablespoon chilli sauce, five tablespoon soya sauce, five tablespoon yogurt, three tablespoon ginger garlic paste, three tablespoon lemon juice, one teaspoon हरी मिर्च कुटी हुई। मसालों में जो हमें चीज़ें चाहिए वो मैंने लिया है यहाँ पे वन टेबलस्पून चिकन टिक्का मसाला, वन टेबलस्पून टिक्का बोटी मसाला, हाफ़ टी स्पून नमक, one teaspoon red chilli powder, one teaspoon chilli flakes. Chicken हमने लिया है यहाँ पे वन के जी। इन सब चीज़ों को हमने यहाँ पर डाल लिया है और अब हम इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। इनको यहाँ हम मैरिनेट करके छोड़ देंगे वन आवर के लिए। लो फ्लेम पर अब हमने चिकन को गलने के लिए छोड़ देना है। डो बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है, यहाँ पर मैंने लिया है तीन कप मैदा, one teaspoon salt, one tablespoon yeast, two tablespoon oil, three tablespoon yogurt, half cup water और हाफ कप मिल्क। नीम गर्म पानी लेंगे और नीम गर्म ही दूध लेंगे इसको बनाने के लिए। डो बनाने के लिए हमें चाहिए तीन कप मैदा और उसे हम कर लेंगे स्टेन। डो को हमने गूंद लेना है और इसको हमने ना ज़्यादा नरम करना है और ना ही ज़्यादा हार्ड रखना है, तो हमने इसको दरमियाना रख लेना है। ये मैंने यहाँ पे आटा गूंद लिया है और आप देख सकते हैं इसको अब हमने रख देना है वन आवर के लिए और इसको हम कवर करके रखेंगे। मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरह इसको कवर करके रख देंगे और ये फूल जाएगी। ये यहाँ पर मैंने अपनी डो को एयर टाइट करके फूड रैप से रैप कर दिया है और वन आवर के लिए इसको हम छोड़ देंगे। वन आवर हो चुका है हमारी डो को रखे हुए और आप देख सकते हैं ये कितनी अच्छे से राइज हो गई है।
यहाँ देखें ये आटा जो है मैंने उसके पेड़े कर लिए थे, उसके बाद भी इसको आटे को हमने पेड़े करके छोड़ देना है। तो उसके बाद ये फूल जाएंगे। पेड़ा करने के बाद इस तरह के आप देख सकते हैं कि किस तरह ये डो जो है ये हमारी राइज हो। यहाँ पर हमने पैन में रोटी को डाल दिया है और लो फ्लेम पर इसको हम ढककर पकने के लिए छोड़ देंगे। देखें हमारी रोटी किस तरह फूल गई है। यहाँ पर साइड चेंज करके भी हम इसे थोड़ा सा सेक लेंगे। चिकन हमारा यहाँ पर रेडी हो गया। अब हम इसे देंगे कोयले का दम और तीन से चार मिनट इसको ढककर रख देंगे। ये आप देख सकते हैं हमारी शौरमा ब्रेड बन गई। अब हम इसको हल्का हल्का ऑयल लगा लेंगे और आप लोग देख सकते हैं कि हमारी शौरमा ब्रेड कितनी फ्लफ़ी और नरम सी बनी है। शौरमा सॉस बनाने के लिए हमने जो चीज़ें ली हैं यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ। आधी प्याली ली है मैंने गाजर, उसको पानी हमने अच्छे से निचोड़ लेना है। आधी ही प्याली मैंने यहाँ पे लिया है खीरा, उसके पानी को भी निचोड़ लेंगे। और मैंने ली है chilli garlic sauce, three tablespoon chilli garlic sauce. Mayonnaise मैंने ली है, आधी प्याली मायोनीज़ ली है। गार्लिक पेस्ट लिया है मैंने टू टेबल स्पून इसमें, और एक टेबल स्पून ली है मैंने कुटी हुई लाल मिर्च। यहाँ पे हम अपनी सॉस को रेडी कर लेंगे। उसमें हम ये ऐड कर देंगे अपनी केचप जो हमने बताई थी, केचप ऐड कर दी। फिर यहाँ पे चला जाएगा क्यूकम्बर साथ ही, और ये साथ ही यहाँ पे गाजर चली जाएगी इसमें, और ये क्रश चिली फ्लेक्स, और ये साथ गार्लिक पेस्ट। सैलड बनाने के लिए जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत है उसके लिए मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे मैंने ली है बंद गोभी, वो डाल दूँगी। इसके बाद मैंने यहाँ पे ऐड किया है खीरा, स्लाइस में लंबा लंबा कटा हुआ है, वो ले लेंगे, यहाँ पे वो चला जाएगा। अच्छा, इसी के साथ हमने लिए है यहाँ पे थोड़ी सी शिमला मिर्च, हमारी वो भी लंबी कटी हुई है, और हमारी यहाँ पे गाजर, गाजर डाल देंगे। और फिर हम इसमें डालेंगे, ऐड करेंगे विनेगर, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे विनेगर, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन सब चीज़ों को हमने कर लेना है बहुत अच्छे से मिक्स। यहाँ पे हम अपनी पहले इसमें सॉस लगा देंगे।
पीटा ब्रेड पर, शौरमा वाली ब्रेड पर हम ये अच्छे से इसमें लगा देंगे। नेक्स्ट हम इसमें अपना चिकन ऐड करेंगे। अब हम इसमें अपना ऐड कर देंगे ये सैलड जो हमने बनाया है। अब दोबारा से हम इसमें इतनी सॉस जो बनाई है हमने वो हम ऐड कर देंगे। ठीक है, अब हम इसे कर लेंगे रैप।
लीजिए जनाब, हमारा शौरमा तैयार हो गया है। इसको आप सर्व कीजिए। मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आपके लिए इसी तरह न्यू न्यू रेसिपीज़ लेकर आऊँगी।